सारी संगत मिलकर बोलो जय गुरुजी, शुक्राना गुरुजी। गुरुजी का जन्म 7 जुलाई को हुआ था संगत जी, और आज 7 तारीख है। और आज गुरुजी सभी संगत के घर में आएंगे भगवान कृष्ण बन के, और आपको गुरुजी संकेत देंगे कि हम तुम्हारे घर आ गए हैं, तुम तैयार रहो। और आगे आप वीडियो में देखेंगे भी गुरुजी संकेत देते हैं अपनी प्यारी प्यारी संगत को कि मैं तुम्हारे घर दर्शन देने आ रहा हूँ। तो सारी संगत से निवेदन है कि आज जन्माष्टमी कृष्ण भगवान का जन्म होने जा रहा है, जिसमें गुरुजी रूप बदल के आ रहे हैं। आप गुरुजी का लख लख शुक्राना कीजिए, गुरुजी से अरदास करिए, गुरुजी सरबत का भला करें। और हम बहुत ही सौभाग्यशाली हैं जो गुरुजी के शरण में हैं, क्योंकि गुरुजी साक्षात ब्रह्मा विष्णु महेश हैं और गुरुजी हर रूप में आते रहते हैं हमें दर्शन देने के लिए। आज कृष्ण भगवान के रूप में गुरुजी सबको ब्लेस करने आ रहे हैं। जय गुरुजी, शुक्राना गुरुजी। संगत जी, जैसा कि हम सभी लोग जानते हैं, इस मृत्युलोक में, इस पृथ्वी लोक पर मानव कल्याण के लिए हर युग में किसी न किसी भगवान को रूप बदलकर धरती पे आना पड़ा है, जिससे मानव का कल्याण हुआ है। भगवान श्री कृष्ण ने हमें कुछ रास्ते बताएं कि हमें कैसे अपना जीवन जीना चाहिए। चलिए थोड़ा सा भगवान श्री कृष्ण की महिमा जानते हैं। जय गुरु जी। 7 तारीख, जय गुरु जी। संगत जी, आप समझ गए होंगे आज 7 तारीख है। पहली गाली पर सर काटने की शक्ति होने के बाद भी यदि 99 और गाली सुनने का सामर्थ्य है तो वह श्री कृष्ण जी हैं। संगत जी, आप समझ गए होंगे कि शिशुपाल जो था 99 गाली दिया था, उसके बाद भी भगवान श्री कृष्ण ने माफ़ किया था और बोला था कि तुम्हारी 99 गाली हो चुकी है, अगर 100वीं गाली होगी तो तुम्हारा सर कट जाएगा। और उसने 100 गाली पूरी कर दी और भगवान श्री कृष्ण ने तुरंत अपने सुदर्शन चक्र से उसका सर काट के धड़ से अलग कर दिया था। ऐसे हैं भगवान श्री कृष्ण। संगत जी आगे सुनते हैं। सुदर्शन जैसा शस्त्र होने के बाद भी यदि हाथ में हमेशा मुरली है तो वो है श्री कृष्ण भगवान। संगत जी, आप समझ गए होंगे कि यह हमारे लिए है कि हाथ में सुदर्शन चक्र है और वह भली भांति हम जानते हैं कि सबका सर काट सकती है, लेकिन भगवान श्री कृष्ण मुरली लेकर संकेत देते हैं कि हमें जीवन कैसे सरल तरीके से जीना है।
जय गुरु जी। संगत जी, द्वारिका का वैभव होने के बाद भी यदि सुदामा के मित्र हैं तो वो श्री कृष्ण हैं। संगत जी, द्वारिका जैसा वैभव है उनके पास, राजा जैसे सब कुछ है, लेकिन फिर भी एक गरीब ब्राह्मण सुदामा के मित्र हैं, वो हैं श्री कृष्ण। यही हमें संकेत मिलता है कि कोई कितना धनवान क्यों न हो, उसको मित्रता हमेशा अच्छी करनी चाहिए। संगत जी, आगे मृत्यु के फन पर मौजूद होने पर भी यदि नृत्य है तो वो श्री कृष्ण जी हैं। अर्थात भगवान श्री कृष्ण नाग के फन पे नाचते हैं और वह जो है सांप जहरीला है, फिर भी भगवान नृत्य करते हैं, तो वह है भगवान श्री कृष्ण। संगत जी, भगवान श्री कृष्ण सर्व सामर्थ होने पर भी यदि किसी के सारथी बने हैं तो वो है श्री कृष्ण जी। अर्थात वह बता रहे हैं कि हम तुम्हारे सारथी हैं और तुम अच्छे कर्म कर रहे हो, तो हम तुम्हारे हर एक पल, हर एक क्षण पे तुम्हारा सारथी बनकर तुम्हारा साथ देंगे। जैसा कि महाभारत में हम लोगों ने देखा था कि जो है भगवान श्री कृष्ण अर्जुन के सारथी बने थे और अर्जुन को सत्य के मार्ग पर चलाने का प्रयास कर रहे थे। भगवान श्री कृष्ण ने कहा, तुम धर्म के मार्ग पे चलो और कर्म करो, फल की चिंता मत करो, वो सब मेरे हाथ में छोड़ दो। कृष्ण भगवान के बताए हुए रास्ते पर अर्जुन चलकर कौरवों पर विजय हासिल की और कौरवों का सर्वनाश हो गया। जय गुरु जी। संगत जी, पुत्र के रूप में माँ अगर किसी बालक की कामना करती है तो वो श्री कृष्ण हैं। आज भी युवतियाँ अगर किसी को प्रेमी के रूप में पाना चाहती हैं तो वो श्री कृष्ण हैं। संगीत प्रेमी आध्यात्मिक तृप्ति के लिए यदि किसी संगीत के राह तकते हैं तो वो मुरलीधर श्री कृष्ण हैं। आज भी यदि कोई राजनेता कूटनीति का ज्ञान सीखना चाहता है तो वो श्री कृष्ण हैं। शिक्षक अगर कोई सुयोग्य शिष्य ढूंढना चाहता है तो वो श्री कृष्ण हैं। अगर कोई योद्धा अर्जुन की भांति निपुण सारथी चाहता है तो वो श्री कृष्ण हैं। आज भी अगर कोई साधक किसी योग गुरु से योग सीखना चाहता है तो वो श्री कृष्ण हैं। अगर कोई साधक जीवन मरण से मुक्ति पाना चाहता है तो वो श्रीमद् भगवद गीता का ज्ञान देने वाले श्री कृष्णा जी हैं। श्री कृष्णा संपूर्ण जीवन दर्शन है, जिसके बिना जीवन संभव ही नहीं है।
संगत जी, गुरुजी हमेशा कहते थे, ईश्वर एक हैं, उनके रूप अनेक हैं, रूप बदलकर ही आते हैं। और आज गुरुजी भगवान श्री कृष्ण बन के हर घर में आ रहे हैं। शुक्राना कीजिए। जय गुरुजी।